नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मधुलिका है। आज हम बहुत आसान सी recipe आपको बताने जा रहे हैं, जो है aalukichutney. आइए उसे बनाने की vidhi शुरू करते हैं। aalukichutney बनाने में लगने वाली सामग्री ये सब है। ये 200 ग्राम दही है, लाल हरा मिर्च है बारीक कटा हुआ, काला नमक है, सरसों है एक चम्मच, ये लहसुन है जिसका पेस्ट हम बना लिए हैं दो कली का, और ये उबला हुआ आलू है जिसको मैश करके रख लिए हैं, बारीक धनिया पत्ता है कटा हुआ, ये लाल कस, लाल मिर्च है, कश्मीरी लाल मिर्च, ये सूखी मीठी नीम की पत्ती है दो चम्मच, रिफाइंड तेल है। दही को मिला लेंगे। दही को मिलाने के बाद इसमें नमक को डालेंगे, मिर्च को डालेंगे, हरा धनिया पत्ता डालेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च को डालेंगे, सब मिला लेंगे। लहसुन का पेस्ट को डालेंगे, मैश किया हुआ आलू को डालेंगे जो कि उबला हुआ है। सबको मिला लेंगे। इसमें दही थोड़ा खट्टा ही लेंगे, जैसे chutney अच्छा बनता है। तो हम इस chutney के लिए अब तड़का लगाएंगे। गैस ऑन करके इस बर्तन को चढ़ाएंगे। ये जब गर्म हो जाएगा तो इसमें तेल को डालेंगे। अब तेल गरम हो गया है। अब इसमें हम इस सरसों को डालेंगे, गैस ऑफ कर देंगे और इसमें मीठी नीम पत्ती को डालेंगे, इसमें तड़का लगा देंगे। इसको मिला लेंगे। तो हमारी chutney बनके तैयार हो गई है। तो दोस्तों हमारी chutney बनके तैयार हो गई है, aalukichutney. ये बहुत ही tasty होती है, सभी लोग इसे बहुत पसंद करते हैं। आशा करते हैं कि आप लोग सब कोई try कीजिएगा और हमें बताइएगा comment box में जाकर कि कैसी बनी है। अगर आप सबको video पसंद आई है तो इसे शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा।